Hello friends, welcome back our YouTube channel be on science. Friends, आज हम लोग डिस्कशन करेंगे सोशल साइंस से, जो कि ज्योग्राफी से है, आपदा एवं आपदा प्रबंधन। इसके अंतर्गत फ्रेंड्स हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न को देख रहे हैं, जो कि दो अंक स्तरीय है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अपना क्वेश्चन आंसर शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मतलब कि इस वीडियो का पहला है, इसके ये पहले एक वीडियो बन चुका है, उसमें एक से किया हुआ है, ये तो यहाँ पे इक्कीस से हो रहा है। देखिए दिया हुआ है, भूकंप क्या है? भारत के प्रमुख भूकंप क्षेत्रों में विभाजित कर करने हम सभी क्षेत्रों का संक्षिप्त करते हुए यहाँ सभी क्षेत्रों का संक्षिप्त विवरण दें अथवा भारत के भूकंपीय पेटी का सोदाहरण वर्गीकरण करें। तो फ्रेंड्स, इसका उत्तर हो जाएगा, पृथ्वी के आंतरिक भागों में अचानक उत्पन्न कंपन को भूकंप कहते हैं। भूकंप की तीव्रता को सिस्मोग्राफ यंत्र द्वारा रिक्टर स्केल में मापते हैं। भारत को निम्नलिखित भूकंप क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है, जिसमें पहला है फ्रेंड्स जोन एक। इसके अंतर्गत भारत के दक्षिणी पठारी भाग आता है, जहां भूकंप का खतरा नहीं के बराबर है। दूसरा है जोन सेकेंड ख, इसके अंतर्गत प्रायः द्वीपीय भारत के तटीय मैदानी क्षेत्र आते हैं, जहां भूकंप की तीव्रता कम होती है। तीसरा है फ्रेंड ग जोन थ्री, इसके अंतर्गत भूकंप, इसके अंतर्गत मुख्यतः गंगा सिंधु का मैदान, राजस्थान तथा उत्तरी गुजरात के क्षेत्र आते हैं। घ है जोन फोर, इसके अंतर्गत शिवालिक हिमालय का क्षेत्र, पश्चिम बंगाल का उत्तरी भाग, असम घाटी एवं पूर्वोत्तर क्षेत्र, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, यह सब क्षेत्र भूकंप के अधिक खतरनाक क्षेत्रों में आते हैं। जोन फाइव है अड़ा, इसमें दिया हुआ, इसके अंतर्गत गुजरात का कच्छ प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड के पर्वतीय भाग, सिक्किम राज्य सम्मिलित हैं, जो भूकंप के सर्वाधिक खतरों सर्वाधिक खतरनाक क्षेत्र माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप केंद्र और अधिकेंद्र में अंतर स्पष्ट करें। तो फ्रेंड्स, इसका उत्तर हो जाएगा, पृथ्वी की ऊपरी सतह का अचानक कांपना भूकंप कहलाता है। भूकंप का उद्गम पृथ्वी की गहराई में स्थित एक बिंदु से होता है।
उस स्थान को ही भूकंप केंद्र कहते हैं। भूकंप केंद्र अधिक गहराई में उत्पन्न होने पर उसका प्रभाव कम होता है। भूकंप केंद्र से उठने वाली तरंगें समकोण पर चलकर धरातल के जिस भाग पर सर्वप्रथम पहुंचती है, धरातल के उस भाग को अभिकेंद्र कहा जाता है। अभिकेंद्र पर भूकंप की तरंगे का प्रभाव अधिक मिलता है। अभिकेंद्र से जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है, प्रभाव कम होता जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भूकंपीय तरंगे क्या है, इनके नाम लिखें। तो इसका उत्तर हो जाएगा, भूगर्भ में पैदा होने वाले हलचल से तरंगे उत्पन्न होती है। यह दो प्रकार की होती है। एक सेकेंड में आठ किलोमीटर तक दूरी तय करने वाली तरंगे प्राथमिक तथा धीमी गति से चलने वाली तरंगे द्वितीयक तरंगे कहलाती है। द्वितीयक तरंगों से अधिक क्षति पहुंचती है। पृथ्वी तल पर पहुंचने वाली तरंगे तल तरंगे में बदल जाती है और इन्हें रैले और लव तरंगे कहते हैं। इसकी तरंग लंबाई बहुत अधिक होती है। ये अत्यधिक घातक होती है। इन्हीं के कारण पृथ्वी तल पर कंपन होता है और मकान गिरने लगता है। द्वितीयक तरंग से चट्टानें टूटती फूटती है और इसके झटके में भी आते इसके झटके बाद में भी आते रह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सुखाड़ के लिए उत्तरदायी कारणों का कारकों का विवेचना करें। तो इसका उत्तर हो जाएगा, सुखाड़ जैसे आपदा के उत्पन्न होने वाले निम्न कारण हैं। पहला, वर्षा की कमी। दूसरा, वनस्पतियों की कटाई। तीसरा, तापमान में वृद्धि। चौथा, जल की कमी, जल स्तर में गिरावट तथा पांचवा है सिंचाई में जल की अधिक बर्बादी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, सुखाड़ के कारणों एवं इसके बचाव के तरीकों का विस्तार से वर्णन करें। तो इसका उत्तर हो जाएगा, सूखा एक प्राकृतिक आपदा है जो किसी क्षेत्र में धीमी गति से अपना प्रभाव दिखाती है। सूखे जैसी आपदा से मानव जीवन का संकट में पड़ जाता है। कृषि फसल उत्पादन कम होने लगते हैं, पेयजल की समस्या उत्पन्न होने लगती है, जीव जंतु की अचानक मृत्यु होने लगती है, तापमान में वृद्धि होने लगती है। सुखाड़ जैसे आपदा के उत्पन्न होने के निम्न कारण हैं। पहला, वर्षा की कमी।
दूसरा है वनस्पतियों की कटाई, तापमान में वृद्धि, जल स्तर की कमी, जल स्तर में गिरावट, सिंचाई में जल की अधिक बर्बादी। सुखाड़ से बचने के लिए निम्नलिखित तरीकों को अपनाया जा सकता है। इसमें पहला है फ्रेंड्स, वर्षा जल को घरों के छत पे, कुआँ में, नहरों में, तालाबों में, झीलों में संग्रह किया जाना चाहिए। वनस्पति वर्षा कराने में मदद करते हैं, अतः सर्वाधिक संख्या में वनस्पतियों को लगाया जाना चाहिए। तीसरा, नदियों पर बांध बनाकर नहरें निकालकर सूखाग्रस्त क्षेत्रों में पहुंचाना चाहिए। चौथा है, धरातलीय एवं भूमिगत जल का उपयोग विवेकपूर्ण ढंग से करना चाहिए। तथा पांचवा है, जल प्रदूषण पर नियंत्रण करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुखाड़ कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, सुखाड़ जो है तीन प्रकार के होते हैं। पहला सामान्य सुखाड़, दूसरा कृषि सुखाड़ एवं दूसरा है कृषि सुखाड़ एवं तीसरा है मौसमी सुखाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, सुखाड़ का हमारे दैनिक जीवन पर पड़ने वाले प्रभावों का वर्णन करें। तो इसका उत्तर हो जाएगा, सुखाड़ हमारे जीवन पर निम्नलिखित प्रभाव डालता है। पहला है, सूखा से कृषि उत्पादन कम हो जाता है, क्योंकि इसके कारण कहीं तो फसलें की बुआई नहीं हो पाती है या बुआई देर से हो पाती है। सूखा की स्थिति में ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी बढ़ जाती है। तीसरा, सूखा के कारण पशु चारे की कमी हो जाती है। चौथा है, सूखा के कारण पेयजल की कमी हो जाती है। पांचवा, इससे खरीफ फसल की बहुत अधिक प्रभावित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सुखाड़ प्रबंधन का वर्णन करें। तो इसका उत्तर हो जाएगा, निम्न उपायों द्वारा सुखाड़ प्रबंधन किया जा सकता है। पहला, जल ग्रहण क्षेत्रों में बांध बनाकर एक छोटे छोटे जलाशय बनाकर। दूसरा है, सुखाड़ क्षेत्रों में वृक्षों की सघनता में वृद्धि कर। तीसरा है, शुष्क फसलों की बुआई एवं ड्रिप सिंचाई विधि को अपनाकर नहरों द्वारा। चौथा, नहरों द्वारा सूखे क्षेत्रों में जल पहुंचाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सूखे के परिणामों का उल्लेख करें। तो इसका उत्तर हो जाएगा, सूखे की स्थिति में फसलें नष्ट हो जाने से खाद्यान्न उत्पादन कम हो जाता है, जिससे खाद्य समस्या उत्पन्न हो जाती है। राष्ट्रीय स्तर पर इस स्थिति को अकाल कहते हैं। फसलों के सूखने का कारण मवेशी के लिए चारा का अकाल हो जाता है, साथ ही सभी जीवों के लिए जल का अभाव हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सूखे की मरुभूमि के निवासियों पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, मरुभूमि के निवासियों का मुख्य साधन कृषि की बजाय पशुपालन होता है। पानी के अभाव एवं वनस्पति की कमी के कारण पशुओं के लिए चारे की कमी हो जाती है, अतः उन्हें सहायता के लिए अन्य क्षेत्रों पर आश्रित रहना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सुनामी आपदा प्रबंधन पर एक लेख लिखे। तो इसका उत्तर हो जाएगा, महासागरीय तली में आने वाले शक्तिशाली भूकंप को ही सुनामी कहते हैं। सुनामी की सूचना मिलने पर हमें किसी सुरक्षित स्थान पर चला जाना चाहिए। सुनामी के पश्चात क्षतिग्रस्त सड़क, पुल एवं मकान का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सुनामी से बचने के लिए हमें समुद्र के किनारे तटबंध बनाने चाहिए एवं मैंग्रोव वनस्पति लगाने चाहिए। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, सुनामी शब्द का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, सुनामी शब्द दो जापानी शब्दों से मिलकर बना है, सु तथा नामी। सु का अर्थ है बंदरगाह तथा नामी का अर्थ है लहरें। इस तरह इस प्रकार सुनामी बंदरगाह अथवा सागर तट पर आने वाली लहरें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सुनामी से आप क्या समझते हैं? सुनामी से बचाव के उपाय को लिखें। तो इसका उत्तर हो जाएगा, महासागरों के आंतरिक पृष्ठीय भागों में उत्पन्न हलचल को सुनामी कहते हैं। सुनामी एक प्राकृतिक आपदा है जो समुद्रीय तटीय क्षेत्रों में मानव जीव किंतु वनस्पति, मकान, उद्योग आदि को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाते हैं। पहला, समुद्रीय क्षेत्र समुद्र तटीय क्षेत्रों में मैंग्रोव वनस्पति को लगाना चाहिए। दूसरा, समुद्रीय समुद्र तटीय क्षेत्र को कंक्रीट के तटबंध बनाना चाहिए। तीसरा, समुद्री क्षेत्रों के समीप रहने वाले लोगों को प्रशिक्षित करना चाहिए। चौथा, समुद्री तटीय क्षेत्रों को सुनामी का पूर्वानुमान यंत्र के सहारे पहले ही सूचित किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है, सरकारी एवं गैर सरकारी संगठनों की मदद से लोगों को जागरूक करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सुनामी के बाद गैस का प्रयोग करने में क्या सावधानी बरतनी चाहिए? तो इसका उत्तर हो जाएगा, गैस के रिसाव की ओर ध्यान देना चाहिए। यदि गैस का रिसाव हो रहा हो तो खिड़की खोल दे तथा गैस की आपूर्ति बंद करके तुरंत घर के बाहर निकल जाएं। गैस रिसने की सूचना गैस एजेंसी को दे दें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सुनामी के तीन कारण बताएं। तो इसका उत्तर हो जाएगा, सुनामी की उत्पत्ति मुख्यतः तीन कारणों से होती है जो निम्नलिखित है। पहला, समुद्र में भूकंप। दूसरा, ज्वालामुखी उद्गार तथा पानी के नीचे भूस्खलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सुनामी प्रभावित क्षेत्रों में गृह निर्माण पर अपना विचार प्रकट कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, सुनामी संभावित क्षेत्रों में गृह निर्माण तट से दूर किया जाना चाहिए। गृह निर्माण समतल भागों की अपेक्षा सामान्य ऊंचे भागों पर किया जाना चाहिए तथा मकान निर्माण इस प्रकार हो कि भूकंप एवं सुनामी लहर का प्रभाव कम से कम हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, चीन में किस नदी के दोनों तटों पर हजारों किलोमीटर के तटबंध बनाए गए हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, चीन का शोक माने जाने वाली ह्वांगहो नदी को दोनों तटों पर पाँच सौ पाँच हजार पाँच सौ किलोमीटर लंबे तटबंध बनाए गए हैं, जिसमें नदी के बाढ़ को नियंत्रित किया जा सके। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, बाढ़ से होने वाली हानियों को विवेचना करें। तो इसका उत्तर हो जाएगा, बाढ़ से होने वाली हानियों में शामिल है पहला, अपार धन जन की हानि, दूसरा है फसलों की बर्बादी, तीसरा है महामारी फैलना, चौथा है परिवहन व्यवस्था का ठप पड़ जाना, पांचवा है वनस्पति एवं जीव जंतुओं की क्षति। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, मेघ विस्फोट किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, पर्वतीय क्षेत्रों में कभी-कभी एकाएक कम समय में ही बहुत अधिक वर्षा हो जाती है और बाढ़ का दृश्य उपस्थित हो जाता है। इससे बद बादल का फटना यानी कि क्लाउड बर्स्ट भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस है, बाढ़ की स्थिति में अपनाए जाने वाले आकस्मिक प्रबंधन का वर्णन कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, बाढ़ एक ऐसी प्राकृतिक आपदा है जिसमें जान, माल एवं मवेशियों को भारी क्षति पहुंचती है। बाढ़ की स्थिति उत्पन्न होने पर आकस्मिक प्रबंधन के तहत सबसे पहले जल से घिरे हुए व्यक्ति को निकालकर सुरक्षित स्थान पर ले जाना चाहिए। उसके बाद मवेशियों को तथा घर के आवश्यक सामग्रियों को सुरक्षित स्थान पर ले जाना चाहिए। सुरक्षित स्थान पर पहुंचने के बाद भोजन, पेयजल, वस्त्र एवं समुचित दवाओं का प्रबंध किया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम लोग का चालीस क्वेश्चन कंप्लीट हुआ है।
जो कि दो अंक स्तरीय है। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें तथा अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां से सीरीज हम लोग का चलेगा क्वेश्चन नंबर इकतालीस से।